जय हिंद साथियों, आप सभी का मैं Daily Current Affairs सेशन में मैं राजा स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज है तारीख 15 सितंबर 2022 और आज से संबंधित जितनी भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स होने वाली है उसे मैं आपके लिए डिस्कस करने वाला हूं। दोस्तों, आज का जो सेशन है बहुत ही स्पेशल होगा क्योंकि आज मैं 250 रन यानी 250 मारने वाला हूं। मैं आपको 250 दिन से लगातार Daily Current Affairs दे रहा हूं, वीकली करंट अफेयर्स दे रहा हूं। आप सभी को दिल से धन्यवाद जो आपने भरोसा और प्यार मुझ पर दिखाया है, इस सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, Daily Current Affairs के साथ आपको होता है डेली टेस्ट आपका होता है और ये बहुत ही स्पेशल बात है, पूरा पढ़िए और लास्ट में टेस्ट दीजिए। रोज सुबह पाँच बजे मैंने क्लास कर दी है। देखिए दोस्तों, एक बात बता दूं, मेरी कुछ दिनों से तबीयत बहुत ज़्यादा खराब हो रही थी, है ना, और कल थोड़ा ज़्यादा ही हो गई है, तो बीच में हो सकता है कि मैं खांसूं तो मैं म्यूट कर दूंगा ताकि आप डिस्टर्ब ना हो, आपकी पढ़ाई डिस्टर्ब ना हो। आप समझ जाइएगा कि मैंने म्यूट क्यों किया है। ठीक है दोस्तों, चलिए आइए आज की महत्वपूर्ण घटनाओं पर फोकस करते हैं। डेली आपको पीडीएफ फ्री में मिलता है, आप सभी को फ्री में मैं पीडीएफ देता हूँ ROOT application पर। नोट्स बनाना दोस्तों, नोट्स बनाना, नोट्स क्या होता है कि एक पर्सनल जीपीएस की तरह होता है, एग्जाम में बहुत ज़्यादा आपकी हेल्प करेगा। देखिए फ्रेंड्स, ROOT application को आप जो है सर्च करके ओपन कर सकते हो और थ्री डॉट्स दिए, थ्री लाइन दी गई, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों याद रखना, आप कभी स्ट्रगल से डरना मत, संघर्ष से कभी नहीं डरना, क्योंकि यह भी एक प्रकार की कहानी है जो सफल होकर के सबको आपको सुनानी पड़ेगी, है ना। दोस्तों कुछ तो होना चाहिए ना लोगों को बताने के लिए कि मैंने इतना संघर्ष किया। आसानी से मिली हुई चीज का कोई वैल्यू नहीं होता है, आप खुद एग्जाम्पल में देखना। आज का सबसे पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए, हाल ही में सेवेंटी फोर्थ नंबर का एमी अवार्ड 2022 में लिमिटेड सीरीज और टीवी मूवी का बेस्ट एक्टर का अवार्ड किन्हें प्राप्त हुआ है? तो दोस्तों ये हैं माइकल किटन। इनका क्या नाम है? माइकल किटन नाम है। हाल ही में एमी पुरस्कार की घोषणा हुई है। यदि आपसे कोई भी पूछे कि एमी पुरस्कार किस देश के द्वारा जारी किया जाता है, तो अमेरिका के द्वारा इसे जारी किया जाता है। दोस्तों टेलीविजन उद्योग में उत्कृष्टता के लिए प्रदान किया जाता है। 1949 में पहली बार यह अवार्ड दिए गए। क्लियर है? 2022 के विजेताओं की बात कर लेते हैं तो सपोर्टिंग एक्ट्रेस कॉमेडी में शेरिल ली राल्फ है। सपोर्टिंग एक्टर एक्ट्रेस की बात किया था, एक्टर की बात करूं कॉमेडी में तो ये हैं Brett Goldstein. Supporting actress drama में जूलिया गार्नर हैं और सपोर्टिंग एक्टर ड्रामा में मैथ्यू मैकफेडन है।
क्लियर? और आउटस्टैंडिंग ड्रामा सीरीज में सक्सेशन जो है इनको अवार्ड मिला है। इन सभी अवार्ड्स को आप नोट कर लीजिएगा। यहां पर हमने बात की है पुरस्कारों की, तो प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों को मैं यहां पर डिस्कस करने वाला हूं। देखिए, इसका नाम है ज्ञान की गंगा। मैं अब आपको हर क्वेश्चन के बाद ज्ञान की गंगा दूंगा, है ना। ज्ञान का पिटारा, ज्ञान की गंगा, ज्ञान का भंडारा, ये नाम होगा हमारे सेशन का, जो उसी क्वेश्चन से रिलेटेड होगा। दोस्तों, नोबेल पुरस्कार की सबसे पहले बात करूं, 1901 से प्रदान किया जा रहा है, छह क्षेत्रों में दिया जाता है। छठवां क्षेत्र इकोनॉमिक्स का है, 1969 से इसकी देने की शुरुआत हुई है, 1968 में स्थापित हो गया था। तो छह क्षेत्र हैं, पीसीएम लैब, ये ट्रिक है, physics, chemistry, medicine, literature, economics और पीस। रमन मैग्सेसे पुरस्कार 1958 से प्रदान किए जा रहे हैं, 57 में इसकी स्थापना हुई है। इसे एशिया का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। और पुलित्जर पुरस्कार 1917 से जर्नलिज्म के क्षेत्र में दिया जाता है। ठीक है दोस्तों, मैन बुकर पुरस्कार ये लिटरेचर के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में यह पुरस्कार दिया जाता है। ऑस्कर पुरस्कार अमेरिका की National Academy of Motion Pictures के द्वारा फिल्म जगत के क्षेत्र में दिया जाता है। और कलिंग पुरस्कार आप याद रखना साइंस के क्षेत्र में दिया जाता है यूनेस्को के द्वारा। क्वेश्चन नंबर टू, हाल ही में कौन सा राज्य, दोस्तों म्यूट किया था आप सभी को, तो म्यूट करते समय थोड़ा सा कफ आया था, चलिए कोई नहीं। हाल ही में कौन सा राज्य खाद्य सुरक्षा एटलस वाला तीसरा राज्य बन गया है? तो खाद्य एटलस वाला तीसरा राज्य हाल ही में झारखंड बन गया है। क्या बन गया है? झारखंड बन गया है। तो झारखंड से पहले बिहार और ओडिशा राज्य थे जिन्होंने खाद्य सुरक्षा एटलस वाले राज्य थे पहले। दोस्तों यह एटलस राज्य में खाद्य सुरक्षा की स्थिति की मैपिंग करने की दिशा में एक इंपॉर्टेंट भूमिका निभाएगा। ये जो है इंस्टीट्यूट फॉर ह्यूमन डेवलपमेंट जो कि दिल्ली में है, और एक है Indira Gandhi Institute of Development Research, ये मुंबई में है। इसकी शोध के आधार पर तैयार किया जाता है। यहाँ पे मैंने स्टेट न्यूज़ कवर की है। तो हाल ही में राज्यों में जितनी भी चीज़ें हुई हैं, जो भी पॉजिटिव कंस्ट्रक्शन हुए करंट अफेयर से रिलेटेड, आइए डिस्कस करते हैं। हाल ही में यूपी सरकार ने किसानों को एक स्पेशल फर्म आईडी प्रदान की है।
मैंने आपको परसों पढ़ाया था, उड़ीसा सरकार ने वर्षा जल संचयन योजना की शुरुआत की ताकि ग्राउंड वाटर का जो लेवल है वो बरकरार रहे। दोस्तों, हाल ही में सबसे बड़ा रबर डैम बनाया गया बिहार राज्य में, फाल्गु नदी में, गया में बनाया गया है। हाल ही में राजस्थान के द्वारा शहरी रोजगार गारंटी योजना शुरू की गई है सौ दिन के लिए। तमिलनाडु सरकार ने छात्राओं के लिए पुधुमाई पेन योजना की शुरुआत की है। क्वेश्चन नंबर थ्री, हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा अपनी छह केंद्रीय जेलों में anti retroviral therapy dispensation centre launch किया गया है? तो डिस्पेंसेशन सेंटर लॉन्च किया गया है हाल ही में छह जेलों में असम राज्य में। कहां पर दोस्तों? असम राज्य में। क्या होता है एंटी रेट्रो रेट्रोवायरल थेरेपी, यानी इसे एआरटी क्यों कहते हैं? दोस्तों ये एचआईवी के उपचार के लिए किया जाता है। एचआईवी जो है दोस्तों, एड्स जो होता है एचआईवी वायरस की वजह से होता है, है ना। एड्स जो है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम है। इसके लिए एलिसा टेस्ट होता है, है ना। एलिसा टेस्ट होता है जिससे हम एचआईवी के बारे में पता करते हैं, हमारे टी लिम्फोसाइट को प्रभावित करता है, ठीक है। रोगी जो होंगे उनको हर दिन सात एंटी रेट्रोवायरल दवाओं का संयोजन लेना पड़ता है। दोस्तों जो एआरटी डिस्पेंसेशन सेंटर है वो एचआईवी संक्रमित कैदियों इलाज के लिए खोले गए हैं। अब यहाँ पे असम राज्य की बात की है तो असम राज्य से संबंधित इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को भी मैं कवर करूंगा। असम सरकार डोमेस्टिक हेल्प के लिए कानून लाने वाली है। हाल ही में असम सरकार प्राथमिक, माध्यमिक शिक्षा विभागों को आपस में मर्ज कर देगी, विलय कर देगी। असम राज्य की बात आई है तो लोकेशन देख लीजिए और इसके पड़ोसी देशों को जान लेते हैं क्योंकि क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिए असम राज्य ये है, ये असम राज्य है, ठीक है। तो अरुणाचल प्रदेश पहला नंबर पड़ोसी राज्य है, दूसरा नागालैंड है, तीसरा मणिपुर है, चौथा मिजोरम है, पांचवा त्रिपुरा है, छठवां मेघालय है और सातवां राज्य ये टच कर रहा है पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल। तो सात राज्यों के साथ असम राज्य की सीमा छूती है, ठीक है। दोस्तों इसकी कैपिटल दिसपुर है और ये अपने चाय बागानों के लिए जाना जाता है। प्रेजेंट में चीफ मिनिस्टर है हिमंत बिस्वा शर्मा, राज्यपाल हैं जगदीश मुखी। यहाँ की भाषा असमिया है, प्रमुख लोक नृत्य है बिहू और दोस्तों राजकीय पशु है एक सींग वाला गेंडा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जापान में अगले भारतीय राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? मेरे प्यारे साथियों, जापान में अगले राजदूत कौन बनाए गए हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, पूछा जा सकता है। इनका नाम है सीबी जॉर्ज। क्या नाम है दोस्तों? इनका नाम है सीबी जॉर्ज, याद रखना।
ठीक है, क्या नाम है इनका? सीबी जॉर्ज नाम है। ये 1993 बैच के आईएफएस ऑफिसर हैं। प्रेजेंट में कुवैत में भारत के राजदूत हैं और जापान में भारत के राजदूत में राजदूत के रूप में संजय कुमार वर्मा ने हाल ही में जगह ली है। ठीक है दोस्तों, हाल ही में नियुक्त किए गए राजदूतों के बारे में यहां पर मैं चर्चा करूंगा। मैंने आपको कुछ दिन पहले ही पढ़ाया था, कनाडा में हाई कमिश्नर बनाए गए हैं संजय वर्मा। ठीक है, थाईलैंड में राजदूत बनाए गए नागेश सिंह, ब्रिटेन में हाई कमिश्नर बनाए गए विक्रम दोराई स्वामी, बांग्लादेश में हाई कमिश्नर बनाए गए प्रणय वर्मा और सुधाकर दलेला भूटान में राजदूत बनाए गए हैं। आज की सबसे पहली नॉलेज फैक्ट्री आप सभी के सामने आ गई है और आज मैं डिस्कस करूंगा भारत के प्रमुख स्टेडियम के बारे में। सबसे पहला है राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम, जो कि क्रिकेट स्टेडियम है, हैदराबाद में है। दूसरा है चेपॉक स्टेडियम, क्रिकेट चेन्नई में है। ठीक है दोस्तों, कुछ समय के लिए मैंने म्यूट किया था, वापस से मैंने अनम्यूट कर दिया है। अरुण जेटली स्टेडियम, ये इंपॉर्टेंट है। हाँ? दोस्तों, अरुण जेटली अब हमारे बीच में नहीं है, इनका निधन हो चुका है और इन्हीं की याद पर क्रिकेट स्टेडियम बनाया गया नई दिल्ली में। इकाना स्टेडियम क्रिकेट लखनऊ में है। ठीक है, वानखेड़े स्टेडियम क्रिकेट किससे संबंधित है? बॉम्बे में है, मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेडियम है। बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट स्टेडियम, इसे फार्मूला वन रेस के लिए बनाया गया नोएडा में। नरेंद्र मोदी स्टेडियम, पहले इसका नाम मोटेरा स्टेडियम था, ये अहमदाबाद में क्रिकेट क्षेत्र में है। ठीक है, Indira Gandhi athletic stadium football से रिलेटेड है, गुवाहाटी में है। और आखिरी में बात करेंगे राउरकेला में, यह है Birsa Munda international hockey stadium, hockey से रिलेटेड। एक अक्टूबर 2022 को दूसरी बार भारत के महान्यायवादी कौन बनेंगे? मेरे प्यारे साथियों, मुकुल रोहतगी, मुकुल रोहतगी बनेंगे वापस से दूसरी बार अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। देखिए, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल नंबर 76 में अटॉर्नी जनरल के पद के बारे में बताया गया, he is the first law officer, ये पहला विधि अधिकारी होता है जो हमारे केंद्र सरकार को रिप्रेजेंट करता है। क्लियर? चलिए, तो वरिष्ठ अधिवक्ता मुकुल रोहतगी 1 अक्टूबर 2022 से दूसरी बार अटॉर्नी जनरल बन रहे हैं। 2014 से लेकर 2017 तक भारत के 14 नंबर के अटॉर्नी जनरल थे। मुकुल रोहतगी केकू के के वेणुगोपाल की जगह लेंगे। ठीक है, इनका कार्यकाल 30 सितंबर को 2022 को समाप्त हो रहा है। अटॉर्नी जनरल की बात करें तो ये भारत सरकार का चीफ लीगल एडवाइजर कहलाता है और भारतीय उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट में सरकार का प्रमुख वकील होता है, दलील पेश करता है। भारत के किसी भी कोर्ट में ये जा सकता है, ठीक है दोस्तों, भारत के किसी भी कोर्ट में, इवन संसद में भी बैठ सकता है, पर वोट कास्ट नहीं कर सकता। इसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। द्रौपदी मुर्मू भारत की पंद्रह नंबर की प्रेसिडेंट है, ठीक है। जो व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट न्यायाधीश बनने की क्वालिफिकेशन रखता है, ऐसे व्यक्ति को महान्यायवादी के पद पर अपॉइंट किया जा सकता है। राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? हर साल 14 सितंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय हिंदी दिवस, और अभियंता दिवस 15 सितंबर को मनाया जाता है, यानी कि इंजीनियर्स डे। तो 14 सितंबर को मनाया जाता है नेशनल हिंदी डे, और अंतर्राष्ट्रीय हिंदी दिवस 10 जनवरी को मनाया जाता है। दोस्तों, हिंदी भाषा को आगे ले जाना, हिंदी भाषा को प्रमोट करने के लिए दिवस मनाया जाता है। दुनिया भर में लगभग 120 मिलियन लोग दूसरी भाषा के रूप में हिंदी बोलते हैं और 420 मिलियन से अधिक लोग इसे अपनी मातृभाषा के रूप में बोलते हैं। दोस्तों, 1953 से 14 सितंबर को हर साल ही मनाया जाता है। दोस्तों, 14 सितंबर को ऐसी क्या घटना हुई थी? 14 सितंबर 1949 को हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने ये डिसीजन लिया था कि जो हिंदी होगी वो हमारे संघ सरकार की ऑफिशियल लैंग्वेज होगी। दोस्तों, ये ज्ञान की गंगा बह रही है, है ना। भारत का जो संविधान है, कॉन्स्टिट्यूशन है, आर्टिकल 343 के तहत हिंदी को ऑफिशियल लैंग्वेज की मान्यता देता है, जो कि पार्ट नंबर 17 में। और हमारी राजभाषा से संबंधित जो व्यवस्था है पार्ट 17 में 343 से लेकर 351 तक है। इसके लिए दोस्तों पूरा जो वीक होगा 14 सितंबर से लेकर 21 सितंबर तक राजभाषा सप्ताह के रूप में मनाया जाएगा। जापान भारत समुद्री अभ्यास 2022 जिमेक्स 2022 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो जिमेक्स जो होता है भारत और जापान के बीच में होता है। बंगाल की खाड़ी में इसका आयोजन किया जा रहा है। 11 सितंबर 2022 को इसका छठवां एडिशन शुरू हो चुका है। इसकी मेजबानी भारतीय नौसेना कर रही है और इस अभ्यास में भारत की तरफ से सह्याद्री, कदमत और कवरती युद्धपोतों ने हिस्सा लिया है। हाल ही में राष्ट्रीय रक्षा एमएसएमई सम्मेलन और प्रदर्शनी किस राज्य में शुरू किया गया? तो दोस्तों राजस्थान राज्य में।
दोस्तों मैंने म्यूट किया था, अनम्यूट कर चुका हूं। चलिए तो देखिए दोस्तों, राजस्थान के कहां पर कोटा में हो रहा है दो दिन का राष्ट्रीय रक्षा एमएसएमई कॉन्क्लेव और प्रदर्शनी। इस प्रदर्शनी में T ninety, BMP two tank, artillery gun, विभिन्न प्रकार के स्नाइपर और मशीन गन, ये सारे उपकरण प्रदर्शित किए जाएंगे। दोस्तों स्टार्टअप और एमएसएमई भी अपने प्रोडक्ट का प्रदर्शन कर रहे हैं। दोस्तों इसका आयोजन हमारे रक्षा क्षेत्र में काम करने वाली 50 से अधिक स्टार्टअप कंपनियां इसमें पार्टिसिपेट करेंगी। दोस्तों पहली बार डिफेंस कॉन्क्लेव किया जा रहा है ताकि भारत का जो एक्सपोर्ट है, भारत का एक्सपोर्ट बढ़ सके। ठीक है, प्रेजेंट में सेना अध्यक्ष कौन है? जनरल मनोज पांडे हैं, उनतीसवें नंबर के अध्यक्ष हैं मनोज पांडे जी। प्रेजेंट में सूक्ष्म लघु और उद्यम मंत्री नारायण राणे जी हैं। बुर्जिल होल्डिंग्स ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो शाहरुख खान को हाल ही में, अनम्यूट वापस से कर दिया मैंने आपको। शाहरुख खान जो हैं ये बनाए गए हैं ब्रांड एम्बेसडर। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों संयुक्त अरब अमीरात और पश्चिम एशिया और उत्तरी अफ्रीका क्षेत्र में हेल्थ सर्विसेज प्रदान करने वाली एक निजी कंपनी है बुर्जिल होल्डिंग्स। इन्होंने शाहरुख खान को ब्रांड एम्बेसडर बनाया। देखिए यहाँ पे ब्रांड एम्बेसडर्स की बात कर रहा हूं, तो जितने भी ब्रांड एम्बेसडर हाल ही में नियुक्त किए गए हैं, आइए चर्चा करते हैं। तो सीएट ब्रांड एम्बेसडर हैं आमिर खान, पेप्सी और भारत पे के ब्रांड एम्बेसडर सलमान खान है, रेड बस के ब्रांड एम्बेसडर एम एस धोनी है, रीबॉक के कैटरीना कैफ और वरुण धवन, फ्लिपकार्ट के ब्रांड एम्बेसडर है श्रद्धा कपूर और रणबीर कपूर, सड़क सुरक्षा के ब्रांड एम्बेसडर अक्षय कुमार हैं। हाल ही में उत्तराखंड राज्य ने ऋषभ पंत को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। रियलमी के ब्रांड एम्बेसडर हैं केएल राहुल। राजस्थान सरकार की बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के अवनी लेखरा ब्रांड एम्बेसडर हैं। दोस्तों भारत को पैरालंपिक्स में पहला gold medal 10 metre rifle shooting में अवनी लेखरा ने दिलाया था। दोस्तों आज का आखिरी क्वेश्चन, वाईएसआर कल्याण मस्तु और शादी तोहफा योजना की घोषणा किस राज्य में की गई है? दोस्तों इसकी घोषणा आंध्र प्रदेश राज्य में की गई है। क्या है योजना, मैं आपको समझाता हूं। दोस्तों यह योजना 1 अक्टूबर 2022 को लागू होगी। इन योजनाओं का फायदा शादी के समय जो फाइनेंशियल हेल्प है उसको प्रोवाइड करने के लिए दिया जाता है। दोस्तों दो योजनाएं मैंने बताई है, एक वाई एस आर कल्याण मस्तु योजना, ये अनुसूचित जाति और जनजाति एस टी और एस सी के लिए है, हमारे एस टी भाई और एस सी भाई के लिए है, ठीक है, उनको एक लाख रुपए की फाइनेंशियल हेल्प दी जाएगी। इसके अलावा वाई एस आर शादी तोहफा योजना माइनॉरिटी के लिए है, एक लाख रुपए की उन्हें भी सहायता दी जाएगी। माइनॉरिटी से संबंधित फंडामेंटल राइट्स के आर्टिकल 29 और 30 में है। आंध्र प्रदेश की बात कर रहा, कर रहे थे तो ये आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना राज्य यहाँ से घिरा हुआ है, इसकी सीमा छत्तीसगढ़ को भी छूती है, उड़ीसा को भी छूती है। यहाँ पर देखिए ये कर्नाटक राज्य है, इसको छूती है, केरल राज्य को छूता है और तमिलनाडु, तमिलनाडु राज्य को भी स्पर्श करता है। छत्तीसगढ़ को नहीं टच कर रहा, नहीं, तेलंगाना, उड़ीसा, कर्नाटक, तमिलनाडु और केरल। ठीक है दोस्तों, आंध्र प्रदेश की कैपिटल अमरावती है, राज्यपाल है विश्वभूषण हरिचंदन। और देखिए तेलंगाना भाषा के आधार पर गठित होने वाला सबसे पहला राज्य था 1953 में, फिर 1956 में इसकी स्थापना हो गई। दोस्तों करंट अफेयर्स की रसमलाई मैं आपको खिलाने वाला हूं। तो पहला प्रश्न ये रहा, डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी के नए प्रमुख के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? जी ए वी रेड्डी को। एंटोनियो कोस्टा किस देश के प्राइम मिनिस्टर फिर से बन गए हैं? इटली के। नेक्स्ट है, हाल ही में किसने पंडित जसराज सांस्कृतिक फाउंडेशन का शुभारंभ किया है? नरेंद्र मोदी जी ने। केंद्रीय बजट 2022 के अनुसार अन्य देशों को विकास सहायता के रूप में कितने करोड़ रुपए की सहायता मिलेगी? 6292 करोड़। हाल ही में रुपिंदर सिंह सूरी का निधन हो गया, वे किस पद पर कार्यरत थे? तो ये थे एडिशनल सॉलिसिटर जनरल। रक्षा मंत्रालय ने दवाओं की होम डिलीवरी हेतु, चलिए तो होम डिलीवरी हेतु कौन सी योजना शुरू की है? इसे कहते हैं सेहत योजना। दोस्तों अब आपका होगा टेस्ट, यानी टी टेन टेस्ट, जैसा कि मैंने आपको बोला था, तो टी टेन टेस्ट में आप सभी का स्वागत है। एमी अवार्ड किस देश में प्रदान किए जाते हैं? अमेरिका में यह अवार्ड दिए जाते हैं। एमी अवार्ड की शुरुआत किस साल से हुई है? 1950, एक, जल्दी से कमेंट बॉक्स पे उत्तर दीजिए। 1949 में। नोबेल पुरस्कार की शुरुआत किस वर्ष से हुई है? 1 2 3 5। सही उत्तर है 1901।
एशिया का नोबेल पुरस्कार किस पुरस्कार को कहा जाता है? Pulitzer, Man Book, Man Booker, Ramon Magsaysay. सेवा क्षेत्र में योगदान के लिए ये पुरस्कार दिया जाता है। हेमंत विश्वा शर्मा किस राज्य के मुख्यमंत्री हैं? Assam, Tamil Nadu, Karnataka, Kerala. Right answer is Assam. Bihu किस राज्य का लोक नृत्य है? तो बिहू असम राज्य का लोक नृत्य है। नागेश सिंह को किस देश में भारत का राजदूत बनाया गया है? थाईलैंड में बनाया गया है। इंदिरा गांधी एथलेटिक स्टेडियम कहां पर है? हैदराबाद, गुवाहाटी, अहमदाबाद या फिर Rourkela? The right answer is Guwahati. Indira Gandhi athletics stadium कहां पर? गुवाहाटी में। विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? 14 सितंबर, 10 जनवरी, 2 फरवरी। राइट आंसर इज 10 जनवरी। सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्री कौन है? ज्योतिरादित्य सिंधिया, नारायण राणे, धर्मेंद्र प्रधान, हरदीप पुरी। प्यारे साथियों, नारायण राणे हैं। ज्योतिरादित्य सिंधिया सिविल एविएशन मिनिस्टर हैं और धर्मेंद्र प्रधान ये, ये शिक्षा मंत्री हैं। कौन से मंत्री हैं? एजुकेशन मिनिस्टर हैं। ठीक है, पेट्रोलियम मंत्रालय हरदीप पुरी जी के पास है। ठीक है दोस्तों, अब आपका 14 सितंबर से संबंधित रिवीजन होने वाला है, ध्यान से सुनना। कौन सा राज्य पहली बार 3 रणजी ट्रॉफी मैचों की मेजबानी करेगा? सिक्किम। चौथा cyber crime investigation and intelligence summit 2022 कहां पर हो रहा है? भोपाल में। South Indian international movie awards में सबसे बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है Pushpa the rise. Formula one Italian Grand Prix का खिताब मैक्स वेरस्टेपन ने जीता है। पीएमएलए अपीली न्यायाधिकरण के अध्यक्ष के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? एम एन भंडारी को। ठीक है, पहला नागा मिर्च महोत्सव किस राज्य में आयोजित किया गया है? नागालैंड में। राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर किस राज्य में बनाया जा रहा है? तो कल पढ़ाया था गुजरात राज्य में। कहां पर? गुजरात में। अमेरिकन एक्सप्रेस ने किसी भारतीय यूनिट का सीईओ बनाया है? संजय खन्ना को बनाया है। भारत में रिटेल महंगाई दर अगस्त 2022 में कितने प्रतिशत बढ़ गई है? 7%। 4% होना चाहिए लेकिन 7% तक बढ़ गई है। किस रोग के कारण देश में लगभग सत्तावन हजार से अधिक मवेशियों की मौत हो गई है? लंपी स्किन डिसीज की वजह से। आज का सवाल है, एमी अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है? आपको बताना है इसका आंसर कमेंट बॉक्स पर। आशा करता हूं कि आज का सेशन हमारे सभी साथियों को अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों, अगर आपको सेशन अच्छा लगा है, जिस प्रकार से आपने प्यार और सपोर्ट अभी दिया है, मैं देख भी पा रहा हूं, इसके लिए मैं बहुत अभिभूत हूं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, और ऐसे सपोर्ट करते रहे आप सभी।
दोस्तों पीडीएफ डाउनलोड करना है, ROOT application से डाउनलोड कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना, लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना अगर आपको हमारा एफर्ट पसंद आया हो तो। बाकी कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको अच्छा लग रहा है हमारा सेशन तो ज़रूर शेयर करें व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, ट्विटर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं कल फिर सुबह पाँच बजे इसी जोश इसी ऊर्जा के साथ। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं।